एसल रास चोरा तो भड़ो जीरन तो तारक हावाई नर्शी महतानो चोरो नर्शी जी खुद ये भगवान की सेवा पुझा करते थे और इज़र रहते थे ये उनका गवर था बाद में मंदिर बना आप लोग जहां पर खड़े हो वहां पर कृष्ण भगवान बावन बाद नर्शी जी के काम करने के लिए क्यों नर्शी मेता ने संसार मेरे के भक्ती की तो भगवान उनके सारे काम संसारिक कर गई बेटा वेटी की साधी उनकी बेटी की गोड़ पर आये उनके पिता जी का स्राहद उनकी हुड़ी चुकाए उपरपट के राजा रामन लिख ने नर्शी जी को केट कर दिया था तब यही भगवान ने उनके गले का हार पेना पूंभायाहे ता की एह अजये नर्शी जी की लाओन काम करने थे नर्शी जी और भगवान नलीका पर दोबार नलीका एक बार इरा कर जोर दुसरा जब तर के राजहाए ने उनको केट कर दिया था तब नर्शी जी और भगवान तो सेउजी ने क्रस्ण भगवान को मिल और और केदारा राग और वचन दिया था जहां केदारा गिर्वी रखाता हो भुवाया, नर्सी जी के खोले में दिया, नर्सी जी केदारा गाते, और यही बगवान के डले का आप नर्सी जी को जाता है, वो उनका आपकरी काम का बावनबा, उपर पढ़ के राजा रामनिक नर्सी जी के चरण में पढ़ जाते, कि ध पर आप लोग आप लोग जहां पर खड़े वो वहां पर आकास में से फुल की बर्चा भी दर हुई इतना ये भूमी का बाता हुए तो असल रास चोरा लिखा है राउं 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 वहां पर बगवान ने रास लिला किती वही चगा है वो नर्सी में ता रोज साम को वहां पर भजन करते हैं हम सबको बोलते हैं कि हमने आपको समझाया पर आपको बगवान को पहिना पड़ेगा कि प्रभू जैसे तुमने नर्सी जी की बेटी का किया ऐसा सबकी बेटी का पहरा करते हुए जाय कर्षाण कि आपको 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 नार्सी जैसे में आपको याजब को यह प्रिप्राइब्यूंत ना की बेटीटी झाल, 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 झाल